आज हम चर्चा कर रहे हैं मुक्ति क्या है? सामानता हम लोग ये कह देते हैं अब हम संसार से बहुत परेसान हो गए हैं भगवान अब तो हमें मुक्ति दे दे तो बढ़िया है पर मुक्ति का स्वरूप क्या है? ये हम बहुत कम लोग ही जानते हैं भगवान तो मुक्ति दे सकते हैं भगवान तो सर्व समर्थ हैं पर मुक्ति कहते किसको है इजो संसार में तरह तरह की उथल पुथल माची हुई है इस उथल पुथल से अपने आपको साधना से और भगवत कृपा से इतना उपर उठा लेना कि उथल पुथल नीचे रह जाए और हम समतल पे पहुँच जाएं तो समतल क्या है सम क्या है सम एक ही है इश्वर जो तिहुकाल एक रस रही उस एक रस रहने वाले इश्वर में हमारी इस्थिती हो जाए इसी का नाम मुक्ति है तो वो हो चाहे वो साधना से हो चाहे उसकी किरपा से हो पर सामानता हम लोग साधना नहीं करना चाहते और किरपा के लिए भी विसेश सभूख नहीं है बस कह देते हैं परिशान हो करके कि अब तो भगवान मुक्ति दे दे तो अच्छा है तो भगवान मुक्ति दे सकते हैं पर हमें उसके लिए भगवान से जुड़ना पड़ता है सत्संग के माध्यम से भगवान को जानना पड़ता है और जब धीरे धीरे भगवान तो हाथ फेला करके खड़े हुए है जो हमारी इस्तिती भगवान में होने लगती है तो हमें मुक्ती का एहसास होने लगता है पर सास्त्रों को देखें तो ये समझ में आता है कि मुक्ती भी कोई एक प्रकार की नहीं होती है पांच प्रकार की मुक्तियों का वरिणन सास्त्रों में आता है सालोक के मुक्ति, सामीप मुक्ति, सारूप पे मुक्ति, सार्ष्टी मुक्ति और सायज्य मुक्ति पांच प्रकार की मुक्तियों नाम से ही समझ में आता है सालोक मने भगवान के लोक में रहने को मिल जाए, सामीप मने भगवान के समीप रहने को मिल जाए, सारूप मने भगवान के स्वरूप की प्राप्ति हो जाए, सार्ष्टी मुक्ति का मतलब है भगवान के जैसा एश्वर भोग बिला सुलब हो जाए, और सायुज मुक्ति मने भगवान में मिल जाएं डूब जाएं भगवत स्वरूप होके जैसे बिंदू सिंदू में समा जाता है ऐसे हम समा जाएं ऐसे पांस तरे की मुक्तियां हैं तो ये सब जान करके हम जैसे भाव से भगवत भक्ति करेंगे भजन करेंगे तदनुसार भगवत कृपा से हमें उस मुक्ति की प्राप्ति हो सकती है ऐसा जान करके हमें मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए सत्संग के माध्यम से सदगुर्यों के आस्रे में भगवत कृपा का आस्रे लेकर के धन्यवाद